मलिका आई तो मुंह खोले हुए, लेकिन पक्षी को देखते ही उसने मुंह पर नकाब डाल लिया। बादशाह ने हैरत से पूछा, मलिका, यहां तो केवल मैं हूं और महल की दासियां, यहां कौन बेगाना मर्द बैठा है जिससे तुम पर्दा कर रही हो? मलिका ने कहा, आप गैर मर्द को अपने हाथ पर लिए बैठे हैं। बादशाह ने कहा, तुम पागल तो नहीं हो गई हो, आदमी किसी आदमी को हाथ पर लेकर कैसे बैठ सकता है? मलिका ने कहा, नहीं, मैं ठीक कह रही हूं। ये पक्षी जिसे आप हाथ पर लिए बैठे हैं स्वाभाविक पक्षी नहीं है, ये आदमी है जिसे जादू के जोर से पक्षी बना दिया गया है। बादशाह का कौतूहल बढ़ा। उसने विस्तारपूर्वक सारा हाल बताने को कहा तो मलिका ने बताया, यह ईरान का बादशाह है। इसका नाम बद्र है। इसकी माता गुल अनार है, जो एक प्रख्यात जलदेश की शहजादी है। इसकी नानी का नाम राणा फर्राशी है, वह भी एक अन्य जलदेश की शहजादी थी। प्रख्यात जलदेश Samandal की शहजादी जवाहर ने क्रोध में आकर इसे जादू के जोर से पक्षी बना दिया है। बादशाह को यह सुनकर बड़ा दुख हुआ। वह बोला, देखो तकदीर भी कैसे कैसे खेल खिलाता है। कहां तो यह बादशाह था, कहां अब पक्षी बनकर पिंजरे में बंद है। एक बात बताओ, तुम अगर इतना सब जानती हो तो यह भी जानती होगी कि यह किसी तरह अपने पूर्व रूप को प्राप्त कर सकता है या नहीं। मलिका ने कहा, यह क्या मुश्किल है, मैं भी जादू जानती हूं और इसलिए मैंने इसका रूप भी पहचान लिया और इसका इतिहास भी जान लिया, लेकिन मैं पर्देदार औरत हूं, इसे अपने सामने इसके असली रूप में न लाऊंगी। आप इसे लेकर दूसरे कक्ष में चले जाइए, फिर मैं जो कुछ करने को आपसे कहलवाऊं वह कीजिए, वह अपने असली रूप में आ जाएगा। बादशाह पक्षी को लेकर दूसरे कमरे में चला गया। इधर रानी ने एक पात्र में जल मंगवाया और उस पर मंत्र पढ़ने लगी। कुछ देर में पात्र का जल खौलने लगा। मल्लिका ने थोड़ा अभिमंत्रित जल बादशाह के पास भिजवाया और जल ले जाने वाली दासी से कहा, बादशाह से कहना कि इस जल को उस पक्षी पर छिड़क कर कहें कि इस मंत्र की शक्ति से तथा समस्त संसार के रचयिता सर्वसमर्थ भगवान की इच्छा से तू अपने पूर्व रूप को प्राप्त हो जा, और अगर तू स्वाभाविक रूप से पक्षी होकर ही जन्मा है तो इसी शरीर में रह। बादशाह ने मलिका की इच्छानुसार यह शब्द कहे और तुरंत ही बादशाह बद्र अपने असली रूप में आ गया। बादशाह को उसका रूप और चेहरे पर राजसी भाव देखकर बड़ी खुशता हुई कि वह पक्षी की योनि से छूट गया। बद्र अपने पुराने शरीर को पाकर खुशी के आंसू बहाने लगा। उसने हाथ उठाकर भगवान को इस कृपा के लिए धन्यवाद दिया और फिर बादशाह के चरणों में गिर पड़ा और उसे तरह तरह रूप से धन्यवाद देते हुए उसके चिरायु और सर्वाधिक वैभवशाली होने की कामनाएं करने लगा।
मलिका ने यह देखा तो संतुष्ट होकर अपने आवास में वापस चली गई। बादशाह ने बद्र को उठाकर गले लगाया और फिर उसे अपने साथ बिठाकर खाना कराया। खाना के उपरांत उसने बद्र से पूछा कि तुमसे शहजादी जवाहर इतनी नाराज क्यों हो गई थी कि तुम्हें इतना बड़ा दंड दे बैठी? बद्र ने उसे आद्योपांत सारी कथा कह सुनाई। बादशाह को यह सुनकर बड़ा हैरत हुआ। उसने कहा, भाई, तुम्हारी कहानी तो लिखकर रखने के लायक है। अच्छा, जो हुआ सो हुआ। अब तो तुम फिर से अपने रूप में आ गए हो। अब क्या इरादा है? जो मदद मुझसे मांगो मैं देने के लिए तैयार हूं। बद्र ने कहा, मेरे गायब होने के बाद मेरी माता दुख से तड़प रही होगी। वैसे तो आपने मुझ पर जो एहसान किया है वही क्या कम है, लेकिन यदि मेरी खुशता की बात पूछते हैं तो मेरे लिए एक जहाज का प्रबंध करा दीजिए, जिससे मैं अपने देश ईरान को चला जाऊं और अपनी मां को धैर्य देकर अपना राज्य प्रबंध संभालूं। बादशाह ने खुशी से मंजूर कर लिया। उसने अपने सेवकों को आज्ञा दी कि बद्र को ईरान वापस ले जाने के लिए एक बढ़िया जहाज सजाया जाए। ऐसा ही किया गया और बादशाह से धन्यवाद पूर्वक विदा लेकर बद्र ने ईरान के लिए यात्रा शुरू कर दी। दस दिन तक जहाज आराम से चलता रहा, लेकिन ग्यारहवें दिन मुसीबत खड़ी हो गई। समुद्र में एक प्रचंड तूफान आया, साथ ही हवा का रुख भी बदल गया, जिससे जहाज अपने रास्ते से भटक गया। कुछ ही देर में जहाज के सारे मस्तूल टूट गए और जहाज काग की तरह लहरों पर उछलने लगा। देखते ही देखते उसका तला एक झलगत चट्टान से टकराया और जहाज टुकड़े टुकड़े हो गया। औरों का मालूम नहीं क्या हुआ, लेकिन बद्र एक तख्ते के सहारे तैरता हुआ कुछ घंटों में भूमि पर जा लगा। यह एक द्वीप था जिसमें समुद्र तट पर एक ओर पहाड़ था और दूसरी ओर दूर पर एक शहर दिखाई दे रहा था। बद्र जल से निकलकर भूमि पर आया और आराम करने के लिए लेट गया, लेकिन तुरंत ही घोड़े, गायें और बहुत से दूसरे जानवर आकर शोर करने लगे और उसे समुद्र की ओर ढकेलने लगे। वह किसी तरह उनसे बचकर एक पहाड़ की खोह में जा छुपा और कुछ देर आराम करने के बाद और कपड़े सुखाने के बाद शहर में जाने के लिए तैयार हुआ, लेकिन वे जानवर फिर आ गए और चिल्ला चिल्लाकर उसका रास्ता रोकने लगे। वह किसी तरह उनसे बचता बचाता शहर में प्रविष्ट हो गया। वहां उसे यह देखकर हैरत हुआ कि सड़कों आदि पर सफाई आदि खूब है, लेकिन दुकानदार कम ही हैं। काफी देर बाद उसे एक दुकान में एक बूढ़ा दिखाई दिया जो वहां रखे फलों को पोंछ पोंछ कर साफ कर रहा था। बद्र ने पास जाकर उसे सलाम किया। उसने बद्र को देखा तो उसके रूप से बहुत प्रभावित हुआ। फिर उसके सलाम का जवाब देकर उसने पूछा, तुम कौन हो? कहां से आए हो? बद्र ने संक्षेप में अपना परिचय दिया। इसके बाद बूढ़े ने पूछा, मेरे अलावा तुम्हें और किसी ने तो यहां नहीं देखा? बद्र ने कहा, नहीं, आपके सिवा किसी इंसान को मैंने यहां पर पास से नहीं देखा। मुझे बड़ा हैरत है कि ऐसा स्वच्छ और सुंदर शहर ऐसा वीरान क्यों है? बूढ़ा बोला, अच्छा अच्छा, तुम बाहर खड़े ना रहो, अंदर आ जाओ।
बद्र अंदर गया तो बूढ़ा बोला, यह बड़ा अच्छा हुआ कि अभी तक तुम्हें किसी ने नहीं देखा है। इस शहर की बड़ी विचित्र कथा है, लेकिन तुम भूखे प्यासे मालूम होते हो। पहले खाना खाओ, फिर मैं यहाँ की बातें तुम्हें बताऊँगा। बद्र खा पी कर तृप्त हुआ तो बूढ़ा ने कहना शुरू किया, देखो बादशाह बद्र, यहाँ पर तुम्हें बहुत होशियारी से रहना है। यह जादू नगरी है। यहाँ की शासिका एक औरत है। वह अत्यंत रूपवती है और साथ ही मंत्र विद्या में निपुण। वह बड़ी विलासिनी भी है। तुमने देखा होगा कि शहर के बाहर समुद्र तट पर बहुत से जानवर हैं, जो हर एक को रोकने की कोशिश करते हैं कि वह इस शहर में प्रवेश न करे। वे सब पहले तुम्हारी तरह इंसान थे। यहाँ की मलिका ने उन्हें अपने मंत्र बल से पशु बना रखा है। बद्र को हैरत हुआ। उसने पूछा, मलिका आदमी को जानवर क्यों बना देती है? बूढ़े ने कहा, मैंने तुम्हें बताया ना कि मलिका बड़ी विलास प्रिय है। जब कोई तरुण सुंदर आदमी उसे दिखाई देता है तो वह उसे पकड़वा मंगाती है। मैंने इसीलिए तुमसे पूछा था कि तुम्हें किसी ने देखा तो नहीं। वह उसका बड़ा आदर सत्कार करती है और उसके साथ भोग विलास करती है। कुछ दिनों में जब उसका जी उस आदमी से भर जाता है और जब उसके जाल में कोई और रूपवान आदमी आ जाता है तो वह इस पहले आदमी को बैल, घोड़ा या कोई और जानवर बनाकर छोड़ देती है, ताकि उसका राज किसी पर प्रकट न हो। ये सब बेचारे जानवर किसी समय उसके प्रेम पात्र रह चुके हैं। जब भी कोई दुर्भाग्य का मारा सुंदर जवान आदमी इस शहर में आना चाहता है तो वे शोर मचाकर उसे रोकने की कोशिश करते हैं। वे बेचारे कोई भाषा तो बोल नहीं पाते कि अपनी दुर्दशा का पूरा हाल कहें। सिर्फ चिल्ला चिल्ला कर यही कहना चाहते हैं कि वापस चले जाओ, इस मनहूस शहर के अंदर न आना, वरना तुम्हारी हालत भी हमारे जैसी हो जाएगी। लेकिन आने वाला उनके अभिप्राय को समझने में असमर्थ रहता है और उनके शोरगुल को अनसुनाकर शहर में चला जाता है और रानी के जाल में फंसकर कुछ दिनों बाद पशु बनकर उन पशुओं में जा मिलता है। बद्र यह सुनकर बहुत घबराया और कहने लगा, हे ईश्वर, यह कैसा अन्याय है। मैं अभी अभी एक जादूगरनी के जादू से छूटा हूँ और दूसरी के देश में आ फंसा हूँ। बूढ़े के पूछने पर उसने विस्तार में जवाहर द्वारा अपने पक्षी बनाए जाने और अज्ञात द्वीप की रानी द्वारा फिर से इंसान बनाए जाने की कहानी कही। बूढ़े ने कहा, इसमें संदेह नहीं कि तुम बड़े खराब देश में आ फंसे हो, लेकिन तुम्हारा तकदीर प्रबल था कि तुम सबसे पहले मुझसे मिले। अब तुम इसी दुकान में रहकर काम करो। मुझे यहाँ का हर एक व्यक्ति जानता है। तुम्हें यहाँ रहने में कोई कष्ट न होगा, लेकिन खबरदार किसी और से मेल जोल नहीं बढ़ाना, वरना मुसीबत में फंस सकते हो। बादशाह बद्र ने बूढ़ा को बड़ा धन्यवाद दिया कि तुमने मुझे खतरे से सावधान कर दिया। वह उसकी दुकान में बैठा रहता और दुकान का काम किया करता। जो भी व्यक्ति उस बूढ़े की दुकान पर आता, वह बद्र के रूप को देखकर ठगासा रह जाता। देखने वालों को यह भी हैरत होता कि यह अभी तक दुष्ट रानी के फंदे से किस तरह बच पाया है, क्योंकि वह तो किसी रूपवान इंसान को अपने पाश में फंसाकर जानवर बनाए बगैर छोड़ती ही नहीं है। कई लोगों ने बुढ़े से पूछा कि क्या यह जवान आदमी तुम्हारा दास है?
बुढ़े का हमेशा एक ही जवाब होता, भाइयों, ये मेरा दास नहीं है, मेरा भतीजा है। इसके पिता यानी मेरे भाई का हाल ही में देहांत हो गया है। वह मरते समय बिल्कुल निर्धन हो गया था और इस जवान का कोई ठिकाना नहीं था। मेरा भी कोई पुत्र नहीं है, इसलिए मैंने इसे बुलाकर अपने पास रख लिया है। सुनने वाले कहते, ये सुनकर तो हमें बड़ी खुशता हुई कि तुमने इस पितृहीन को आश्रय दिया, लेकिन हमें इस बात का बड़ा भय और दुख है कि अगर किसी ने मलिका से इसके रूप की प्रशंसा कर दी तो इस बेचारे की छुट्टी समझो। वह इसे ले जाएगी और कुछ दिनों तक इसके साथ भोग विलास करके इसे भी जानवर बनाकर चरने के लिए छोड़ देगी। इस पर बूढ़ा कहता, होता तो वही है जो भगवान चाहता है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जब मैं मलिका से निवेदन करूंगा कि यह मेरा भतीजा और दत्तक पुत्र है तो वह इस पर दया करेगी और इसे पशु न बनाएगी। बद्र को यह सुनकर ढांढस होता, लेकिन बूढ़े की यह उम्मीद व्यर्थ सिद्ध हुई। लगभग एक महीने बाद की बात है कि बद्र हमेशा की तरह बूढ़े की दुकान पर बैठा हुआ था। उसी समय मल्लिका की सवारी उधर से निकली। उसके आगे पीछे बड़ी सेना चल रही थी। बद्र उठकर दुकान के अंदर गया और उसने बूढ़ा से पूछा कि यह शानदार सवारी किसकी है। बूढ़ा ने बताया कि यह सवारी उसी मलिका की है जिसके बारे में मैंने तुमसे पहले कहा था। उसने बद्र से कहा कि तुम घबराओ नहीं, अपने साधारण स्थान पर जाकर बैठो। बद्र अपनी जगह जा बैठा और तमाशा देखने लगा। फौज के जितने अफसर थे सभी उस बूढ़े को सलाम करते जाते थे। सारी फौज की वर्दी गुलाबी थी। उनके पीछे ख्वाजा सराओं के दस्ते थे जो उम्दा कमख्वाब के जोड़े पहने हुए थे। दुकान के सामने से निकलने पर उनके प्रमुखों ने भी बूढ़ा को सलाम किया। उनके पीछे स्त्रियों का एक दल आया। वे कीमती कपड़े और जड़ाऊ जेवर पहने हुए थीं और उनके हाथों में बर्छियां चमक रही थीं। इन सशस्त्र दासियों के बीच में एक मुश्की घोड़े पर, जिसका साज सुनहरा था, जिसमें कई जगह हीरे जड़े हुए थे, अत्यंत भव्य परिधान पहने हुए रानी सवार थी। सभी दासियों ने भी झुक झुक कर बूढ़ा को प्रणाम किया। जब मल्लिका की सवारी दुकान के सामने आई तो उसकी नजर बद्र पर पड़ी। वह उसे देखते ही उस पर मर मिटी और उसने दुकान के मालिक बूढ़े को आवाज दी। बूढ़ा बाहर निकला और उसने मल्लिका के घोड़े की रकाब चूमी। मल्लिका ने पूछा, यह सुंदर युवक जो तुम्हारी दुकान पर बैठा है कौन है? क्या यह तुम्हारा नौकर है? बूढ़ा ने सिर झुकाकर कहा, सरकार, ये मेरा भतीजा है। कुछ दिन पहले इसका पिता यानी मेरा भाई मर गया। मेरे कोई औलाद नहीं थी, इसलिए इस लड़के को गोद ले लिया है, ताकि मेरा बुढ़ापा भी आराम से गुजरे और मरने के बाद मेरा नाम लेवा भी कोई रहे। मलिका तो बद्र के रूप को देखकर दीवानी हो रही थी। उसका पूरा इरादा हो गया कि उसको अपने शयन कक्ष में ले जाकर आनंद करे। उसने बूढ़े से कहा, बड़े मियां, मैं तुमसे प्रार्थना करती हूं कि अपना भतीजा मुझे दे दो।
हम लोगों के देवता अग्नि और प्रकाश हैं। मैं उनकी सौगंध खाकर कहती हूं कि मेरे यहां इसे किसी प्रकार का कष्ट नहीं होगा। तुम मुझे हमेशा से मानते रहे हो और मुझे विश्वास है कि तुम मेरी इस प्रार्थना को न ठुकराओगे। अगर तुमने अपना भतीजा मुझे दे दिया तो मैं जन्म भर तुम्हारा एहसान मानूंगी। अब्दुल्ला यानी उक्त बूढ़ा ने उसके विनय के पीछे छुपी हुई धमकी साफ साफ महसूस की और चाहा कि किसी बहाने से Badr को मलिका के चंगुल से बचाए। उसने कहा, सरकार, यह तो आपकी असीम कृपा है कि मेरे भतीजे को अपने पास रखकर उसी का नहीं, मेरा भी अपूर्व सम्मान किया। लेकिन यह बड़ा अनाड़ी लड़का है, अभी गांव से आया। इस राजमहल के तो क्या सभ्य नागरिकों के भी तौर तरीके नहीं जानता, इसलिए अब भी इसे कुछ दिन मेरे पास ही रहने दीजिए। महिला ने कहा, तुम इस बात की चिंता न करो, मैं इसे एक दिन ही में सारे तौर तरीके सिखा दूंगी। अब तुम इस मामले में टाल मटोल बिल्कुल न करो। मैं कह देती हूं कि जब तक तुम इस युवक को मेरे हाथों में न सौंप दोगे, मैं यहां से नहीं हटूंगी। मैं इसे लेकर ही जाऊंगी। मैं फिर अपने देवताओं अग्नि और प्रकाश की सौगंध खाती हूं कि इसे किसी प्रकार का कष्ट नहीं दिया जाएगा और तुम भी इस बात पर कभी पश्चाताप न करोगे कि तुमने अपने भतीजे को मुझे सौंपा। अब बूढ़े ने सोचा कि जिद करना ठीक नहीं है। अगर मल्लिका को क्रोध आ गया तो मालूम नहीं मेरे साथ क्या कर डाले। उसने कहा, आपका हुक्म सिर आंखों पर, लेकिन एक विनय है। यह भतीजा मुझे बहुत प्यारा है। कम से कम एक दिन तो इसे मेरे पास और रहने दीजिए। कल यह अवश्य आपकी सेवा में उपस्थित हो जाएगा। मलिका ने यह बात मान ली और अपने सेना के साथ वापस चली गई। उसके जाने के बाद बूढ़े ने Badr से कहा, मैं तो नहीं चाहता था कि तुम्हें उसके हाथ में दूं, लेकिन मुझे भय था कि अगर वह क्रोध में आ गई तो इसी समय हम दोनों को मरवा देगी। शायद वह तुम्हारे साथ दुर्व्यवहार न भी करे। उसने अपने आराध्य अग्निदेव की कसम खाई है। फिर मलिका के सारे दरबारी मुझे मानते हैं, वे भी तुम्हारी भरसक सहायता करेंगे। Badr को इन बातों से कुछ ढांढस हुआ और वह कहने लगा, अब तो जो कुछ मेरी किस्मत में है वह भोगना ही पड़ेगा। अब चाहे इस रानी के हाथों में मेरी मौत हो या मेरे तकदीर खुले, मुझे तो उसके पास जाना ही है। बूढ़े ने कहा, तुम अधिक चिंता न करो। हालांकि रानी जादूगरनी है और उसके पास राजशक्ति भी है, लेकिन वह मेरी शक्ति भी जानती है। वह अचानक कोई बात मेरी मर्जी के खिलाफ नहीं करेगी। फिर भी वह महादुष्ट है। तुम्हें चाहिए कि हरदम होशियार रहो और अगर कोई बात असाधारण रूप से होते देखो तो मुझे उसकी सूचना देते रहना। दूसरे दिन वह पापिनी रानी पिछली जैसी शान शौकत से निकली और अब्दुल्ला की दुकान पर रुक गई। वह बूढ़े अब्दुल्ला से कहने लगी, तुम्हारे भतीजे के ख्याल में मैं रात भर सो नहीं सकी। अब तुमने कल जो वादा किया था उसे निभाओ। बूढ़े ने मल्लिका के सम्मानार्थ अपना शीश भूमि से लगाया, फिर मल्लिका के समीप जाकर, ताकि उसकी बात को कोई दूसरा न सुने, बोला, कल जो कुछ मैंने अपने भतीजे के बारे में कहा था, उसे कृपया न भूलें। मैं उसे आपके हाथों में सौंपता हूं, लेकिन इस बात का ध्यान अवश्य रखें कि इसे किसी प्रकार का कष्ट न हो। मैंने आपसे पहले भी कहा है कि और अब फिर कहता हूं कि यह लड़का मेरे बेटे जैसा है और इसके दुख से मुझे दुख होगा। मलिका ने कहा, तुम्हें विश्वास क्यों नहीं हुआ है? मैंने तो इस बारे में तुम्हारे सामने अग्निदेवता की सौगंध खाई है कि मेरे पास कोई दुख नहीं पहुंच सकता। बूढ़े ने बद्र का हाथ मल्लिका के हाथ में दिया और कहा, आपकी बात पर विश्वास न होने का कोई सवाल नहीं है, लेकिन जहां आपने इतनी कृपा की है, वहां इतनी कृपा अवश्य कीजिए कि इसे कभी कभी यहां आकर मुझसे मिलने की इजाजत दे दें। इसीलिए मैंने दोबारा इसे दुख न पहुंचने की बात की है। ये कभी कभी आकर मुझसे मिलेगा तो मुझे तो संतोष होगा ही, इसे भी धैर्य बना रहेगा। मलिका ने यह स्वीकार कर लिया और हजार अशर्फियों का एक तोड़ा बूढ़े को दे दिया। फिर नौकरों को आज्ञा दी कि एक बढ़िया घोड़ा लाओ जिसका साज बहुत अच्छा हो। वे तुरंत ही ऐसा घोड़ा ले आए। मलिका के कहने पर बद्र उस पर सवार हो गया। मलिका ने बूढ़े से उसका नाम पूछा तो उसने नाम बताया बद्र। मलिका बोली, यह नाम ठीक नहीं है, इसे तो बद्र चांद के बजाय शम्स सूर्य कहना चाहिए। ये कहकर मलिका अपने महल की ओर चल दी। बद्र भी अपने घोड़े पर उसके पीछे बाएं बाजू से चलने लगा। रास्ते में नागरिकों की हल्के स्वर में की जाने वाली बातचीत बद्र के कानों में पड़ने लगी। लोग कह रहे थे, देखो कैसा सुंदर सजीला जवान इस रानी ने चुना है। कुछ लोग कह रहे थे, यह दुष्ट नए बेगुनाह व्यक्ति को फंसाकर लाई है और इसके साथ भी वही नीच व्यवहार करेगी जो कई लोगों के साथ कर चुकी है। किसी ने कहा, भगवान से प्रार्थना है कि इस आदमी पर दया करें और इसे इस कुकर्मिणी से मुक्ति दिलाएं। कोई बोला, इसे क्या मुक्ति मिलनी है? इसके तकदीर ने साथ दिया होता तो इस व्यभिचारिणी के फंदे ही में क्यों फंसता। इन बातों को सुनकर बद्र को विश्वास हो गया कि मलिका के बारे में बूढ़े अब्दुल्ला ने जो कुछ कहा है और जो चेतावनी मुझे इसके बारे में दी है वह अक्षरशः ठीक है और मुझे सचेत रहना चाहिए। मलिका ने महल के बाहर घोड़े से उतरने के बाद बद्र का हाथ पकड़ा और उसे महल के अंदर ले गई। महल की शान शौकत का क्या कहना, जो चीज भी देखिए, चाहे चौकी हो चाहे अलमारी, वह स्वर्ण से निर्मित थी और हर चीज में नाना प्रकार के रत्न जड़े थे। फिर वह उसे अपने साथ बाग की सैर के लिए ले गई। बद्र ने महल की प्रत्येक वस्तु और बाग की उचित शब्दों में प्रशंसा की। महल के सारे कर्मचारी समझ गए कि यह कोई देहाती गंवार नहीं है, बल्कि किसी संभ्रांत परिवार का व्यक्ति है जो हर बेशकीमती वस्तु का सही मूल्यांकन करता है। बाग में घूमते घूमते खाने का समय हो गया और दासियों ने कहा कि खाना तैयार है। मलिका उसे लेकर खाना कक्ष में आई और दोनों सोने चांदी के बर्तनों में लजीज राजसी व्यंजन खाने लगे।
खाना खत्म करने के बाद मल्लिका ने एक स्फटिक पात्र में स्वच्छ सुवासित शराब भरकर पी और एक प्याला बद्र को दी। अब शराब पान का सिलसिला चलने लगा और गाने बजाने वाली नौकरानियां आकर अपनी कला का प्रदर्शन करने लगीं। देर तक यह राग रंग चलता रहा। जब काफी रात बीत गई और दोनों को खूब नशा चढ़ गया तो मलिका ने राग रंग की सभा को खत्म करने का इशारा किया और अन्य दासियां दोनों को शयन कक्ष में ले गईं। दोनों ने केली क्रीड़ा की ओर सो गए। दूसरे दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद दोनों ने नए वस्त्र पहने और दिन का खाना किया। कुछ देर के आराम के बाद मल्लिका फिर उसे बाग की सैर को ले गई और घंटों तक वे लोग आपस में वार्तालाप और हंसी मजाक करते रहे। शाम होने पर वे महल के अंदर गए और पूर्व संध्या की तरह खाना, मद्यपान और गायन वादन से आनंदित होने के बाद दोनों ने शयन कक्ष में विहार तथा शयन किया। लगभग चालीस दिन तक यही क्रम चला। मलिका ने बद्र के साथ का पूरा आनंद उठाया, लेकिन अब उसका रवैया बदलने लगा था। बद्र ने यह परिवर्तन लक्ष्य किया और सचेत हो गया कि कहीं उसके साथ कोई शरारत न की जाए। एक दिन आधी रात को वह शैया से उठ गई। वह समझ रही थी कि बद्र सोया हुआ है, लेकिन वह जाग रहा था, सिर्फ सोने का बहाना किया था। वह अधखुली आंखों से मल्लिका के काम कलाप को देखने लगा। मल्लिका ने एक संदूक खोला और उसमें से एक प्याला निकाला जिसमें पीली मिट्टी भरी हुई थी। फिर वह विशाल शयन कक्ष के एक कोने में गई और वहां जाकर कुछ मंत्र पढ़ने लगी, जिससे कुछ क्षणों में वहां एक जलकुंड पैदा हो गया। यह लीला देखकर बद्र भयभीत हुआ और बिस्तर पर पड़ा पड़ा कांपने लगा, लेकिन अपनी जगह से नहीं हिला। मलिका ने उस कुंड से एक पात्र में जल भरा और दूसरे पात्र में थोड़ा मैदा लेकर उस जल से उसे सानने लगी। वह मैदा सानते सानते कोई मंत्र भी पढ़ रही थी। फिर उसने एक आलमारी से कई डिबियां और खाना पकाने के बर्तन निकाले। डिबियों में से कुछ खास मसाले और दवाएं निकालकर उसने सने हुए मैदे में मिलाया और एक कुलचा तैयार किया। फिर कोयले सुलगाकर तवे पर कुलचे को सेंका और बाद में उसे सीधे कोयलों पर सेंका। कुलचा सिंक जाने पर उसने आलमारी में सामान रखा और मंत्र पढ़कर जलकुंड को गायब कर दिया। कुलचे को सावधानी से रखने के बाद वह बद्र के पार्श्व में लेटकर सो रही। बद्र ने यह सब देखकर समझ लिया कि इस सारी क्रिया में कोई गहरा रहस्य है। उसने सोचा कि मुझे यहां रहते चालीस दिन हो गए हैं और अब मल्लिका कोई नया गुल खिलाना चाहती है और इस मामले को अब्दुल्ला से कहना चाहिए। सुबह नहा धोकर जब उसने नए कपड़े पहने तो उसने मल्लिका से कहा, आपने मुझ पर इन दिनों ऐसी कृपा की और ऐसे आराम से रखा कि मैं भोग विलास में अपने बूढ़े चचा को बिल्कुल भूल गया। वे बेचारे मेरी याद करके दुखी होते होंगे और मेरी लापरवाही पर कुढ़ते होंगे। आप दो तीन घंटे की इजाजत दें तो मैं उन्हें देख आऊं। मध्याह्न खाना के समय तक वापस आ जाऊंगा। बस दोनों को एक दूसरे की कुशल क्षेम पूछनी है। मलिका को उसकी ओर से कोई शंका न थी। उसने इजाजत दे दी। साथ ही एक बढ़िया मुश्की घोड़ा मंगवाकर और दो एक गुलामों को उसके साथ के लिए देकर उसे अब्दुल्ला की दुकान की तरफ रवाना कर दिया।
Badr ने गुलामों को बाहर घोड़े के पास बिठाया और खुद दुकान के अंदर चला गया। अब्दुल्ला उसे देखकर खुश हुआ और पूछने लगा कि मलिका के साथ कैसी गुजर रही है। Badr ने कहा कि अभी तक तो उसने मुझे बड़े आराम और अपनत्व के साथ रखा है, लेकिन कल रात को जो कुछ मैंने देखा, उससे मेरे मन में संदेह हो रहा है। फिर उसने विस्तार पूर्वक विगत रात की घटनाओं का वर्णन किया और कहा, अभी तक तो तुम्हारी बातें मैंने सिर्फ मामूली तौर पर याद रखी थीं, लेकिन इस रहस्यमय व्यापार से मुझे बड़ी घबराहट हुई और मैं तुम्हारे पास आ गया। अब मुझे बताओ कि वह क्या करना चाहती है और उसकी दुष्टता से मैं कैसे बच सकता हूं, क्योंकि मुझे संदेह है कि वह मुझे हानि पहुंचाना चाहती है। अब्दुल्ला ने हंसकर कहा, अब वह तुम्हें भी जानवर बनाने की तैयारी कर रही है। ये तुमने बहुत अच्छा किया कि फौरन मेरे पास चले आए। अब तुम किसी प्रकार का भय न करो और जो उपाय मैं बताऊं वह करो। फिर उसने एक संदूक से दो कुलचे मैदे के निकाले और Badr को देकर बोला, ये अपने पास रखो। वह अपने बनाए हुए कुलचे को खाने के लिए तुम्हें देगी। तुम शौक से उसे ले लेना, लेकिन उसे खाने के बजाय उसकी निगाह बचाकर उसे अपनी एक आस्तीन में रख लेना और दूसरी आस्तीन से निकालकर मेरा दिया एक कुलचा खाने लगना। वह समझेगी कि तुम उसका दिया कुलचा खा रहे हो। फिर वह तुम्हें कहेगी कि अमुक पशु बन जाओ। तुम उसका कुलचा न खाने के कारण अपने शरीर ही में रहोगे। वह हैरत करेगी, लेकिन तुम उसके शब्दों या कार्यों पर प्रकटतः कुछ ध्यान न देना। फिर होशियारी से उसका बनाया हुआ कुलचा उसे यह कहकर खिला देना कि यह अब्दुल्ला ने तुम्हारे लिए भेजा है। जब वह अपना बनाया कुलचा खा ले तो उसके मुंह पर पानी के छींटे देना और कहना, अमुक पशु बन जा। उस समय तुम जिस पशु का नाम लोगे वह वही पशु बन जाएगी। फिर तुम उसे मेरे पास ले आना और उसी समय हम लोग यह तय करेंगे कि उसका क्या किया जाए। Badr को अब्दुल्ला की योजना बहुत पसंद आई। वह तेज तर्रार आदमी था और लोगों की निगाहों से बचाकर चीजों को कुशलतापूर्वक छुपा लेने में प्रवीण था। उसने कई बार बूढ़े की योजना को उसके सामने दोहराकर हृदयंगम कर लिया और बाहर आकर घोड़े पर सवार होकर महल की ओर चल पड़ा। वहां पहुंचा तो देखा कि मलिका बाग में बैठी हुई उसकी प्रतीक्षा कर रही है। Badr को देखकर कहने लगी, मेरे प्रियतम, तुमने इतनी देर क्यों लगाई? तुम जानते हो कि मैं तुम्हारे बगैर एक क्षण भी नहीं रह सकती। Badr ने कहा, मुझे भी तुमसे अलग होकर अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं क्या करता? चचा ने बहुत दिनों तक खोज खबर न लेने पर मुझसे बहुत देर तक शिकायत का सिलसिला जारी रखा। उन्होंने मेरे लिए तरह तरह के खाद्य पदार्थ तैयार किए, लेकिन मैं यहां आकर तुम्हारे साथ खाना करने का इच्छुक था, इसलिए थोड़ा सा मुंह जूठा भर कर लिया। मेरे चचा ने तुम्हारे लिए भी एक कुलचा भेजा है और प्रार्थना की है कि इसे जरूर खाना।
यह कहकर उसने अब्दुल्ला के दिए हुए कुलचों में से एक निकाला। मलिका बोली, अब्दुल्ला का मुंह पर बड़ा स्नेह है, मैं उसका दिया हुआ कुलचा जरूर खाऊंगी, लेकिन इससे पहले तुम यह कुलचा खाओ जो मैंने खास तौर पर तुम्हारे लिए अपने हाथ से पकाया है। यह कहकर उसने रात को पकाया हुआ कुचला बद्र को दिया। बद्र बड़ी देर तक उसकी प्रशंसा करता रहा कि इस कृपा को कभी भूल न सकूंगा। इसी वार्तालाप में उसने मलिका का दिया हुआ कुलचा छिपा लिया और अब्दुल्ला का दिया हुआ कुलचा खा लिया और उसके स्वाद की बड़ी प्रशंसा की। मलिका ने उसके पूरा कुलचा खा लेने पर उस पर जल छिड़का और कहा, भद्दा का आना घोड़ा बन जा। लेकिन बद्र ने साधारण कुचला खाया था, इसलिए उस पर कुछ प्रभाव न हुआ। मलिका को बड़ा हैरत हुआ कि जादू ने असर क्यों नहीं किया। उसने सोचा कि कुलचा तैयार करने में कुछ भूल हो गई होगी और रात को वह फिर होशियारी से जादू का कुलचा तैयार करेगी और इस समय इसे किसी प्रकार का संदेह होना न चाहिए। इसलिए जब बद्र ने अब्दुल्ला के कुलचे के नाम पर उसी का कुलचा उसे दिया तो वह कुछ देख न सकी और उसे खा गई। बद्र ने उसे मुंह पर पानी के छींटे देकर कहा, घोड़ी बन जा। वह तुरंत घोड़ी बन गई। अपनी यह दशा देखकर वह बड़ी दुखी हुई और बद्र के पांवों पर अपना थूथन रगड़कर माफ प्रार्थना करने लगी। लेकिन यह बेकार था। बद्र चाहने पर भी उसे औरत नहीं बना सकता था। बद्र ने साइस से कहा कि इस घोड़ी के मुंह में लगाम लगा दे, लेकिन उसके मुंह में कोई लगाम ठीक से जमती ही नहीं थी। फिर बद्र ने दो घोड़े मंगाए, एक पर खुद सवार हुआ और दूसरे पर साइस को बिठाया और घोड़ी बनी हुई मलिका को रस्सी बांधकर घसीटता हुआ अब्दुल्ला की दुकान पर ले गया। अब्दुल्ला ने दूर से यह दृश्य देखा तो खुश हुआ। वह समझ गया था कि बद्र अपने काम में सफल हुआ है और मलिका को उसकी दुष्टता का उचित दंड मिला। बद्र घोड़े से उतरा, साइस के हाथ में नई घोड़ी की रस्सी दी और दुकान में चला गया। अब्दुल्ला ने उठकर उसे गले लगाया और उसकी चतुरता की बड़ी प्रशंसा की। बद्र ने उसे पूरा हाल बताया और कहा कि इसके मुंह में कोई लगाम नहीं समाती। बूढ़े अब्दुल्ला ने अपने घोड़ों में से एक की लगाम लगाई तो वह घोड़ी बनी हुई मल्लिका के मुंह में आ गई। फिर उसने बद्र से कहा कि अब तुम इस देश में बिल्कुल न ठहरो, इसी घोड़ी पर सवार होकर अमुक रास्ता से होते हुए अपने देश को चले जाओ, लेकिन यह ध्यान रखना कि यह लगाम कभी इसके मुंह से निकलने न पाए, वरना यह तुम्हारे काबू के बाहर हो जाएगी। यह कहकर और रास्ते का ब्यौरा देकर बूढ़ा ने उसे विदा किया। बद्र उसी घोड़ी बनी हुई रानी पर बैठकर चल दिया। कई दिनों के बाद वह एक देश में पहुंचा। वहां उसे एक बूढ़ा मिला। यह दूसरा बूढ़ा भी बड़ा सभ्य आदमी लगता था। उसने बद्र से उसके बारे में पूछा कि कहां से आते हो, कहां जाने का इरादा है, यात्रा ठीक से हो रही है या नहीं, आदि। बूढ़ा उसे इन्हीं बातों में लगाए था कि एक भिखारिन सी दिखाई देने वाली बुढ़िया आई और बोली, तुम मुझे यह घोड़ी दे दे और कोई अच्छा घोड़ा ले लो। मेरे पुत्र की घोड़ी बिल्कुल ऐसी ही थी, लेकिन वह मर गई और मेरा बेटा इससे बड़ा दुखी है।
तुम जो भी दाम इस घोड़ी का मांगोगे, मैं दूंगी। बद्र को तो घोड़ी बेचनी ही नहीं थी। उसने इनकार किया। बुढ़िया पीछे पड़ गई और बोली, बेटा, मुझ पर दया करो। घोड़ी न मिली तो मेरा बेटा दुख से मर जाएगा और वह मर गया तो मैं भी जीवित न रह सकूंगी। बद्र ने उससे पीछा छुड़ाने के लिए कहा कि इसका मूल्य बहुत है, तुम दे नहीं सकोगी। बुढ़िया ने कहा कि तुम दाम बताओ तो मैं किसी भी तरह दाम दूंगी। बद्र ने सोचा, यह भिखारिन अधिक से अधिक कुछ रुपयों का प्रबंध कर सकेगी, इसलिए उसने कहा कि तुम मुझे एक हजार अशरफी दो और ये घोड़ी ले जाओ। बुढ़िया ने यह सुनते ही अपनी कमर में बंधी हुई थैली निकाली और बद्र को देकर कहा, ये अशरफियां गिन लो और घोड़ी मुझे दो। दो चार अशरफियां कम हों तो मेरा घर पास ही है, फौरन लाकर दे दूंगी। अब बद्र घबराया और बोला, अम्मा, ये थैली रख ले, मैं इस घोड़ी को किसी भी मूल्य पर नहीं बेचूंगा। बूढ़ा पास ही खड़ा था और सारी बातें सुन रहा था। वह बोला, भाई, अब तो तुम्हें यह घोड़ी देनी ही पड़ेगी। तुम्हें इस देश का नियम नहीं मालूम है। यहां पर जो आदमी व्यापार में धोखा करता है उसे प्राणदंड मिलता है। तुमने जो मूल्य मांगा वह इस बुढ़िया ने दे दिया। अब तुम बेकार की हुज्जत न करो। घोड़ी बुढ़िया की हो गई, उसे फौरन बुढ़िया को दे डालो। सौदे का गवाह मैं हूं। बादशाह ने अगर सुना कि तुम सौदे से फिर रहे हो तो फिर समझ लो कि भगवान ही तुम्हारी रक्षा कर सकेगा। बद्र यह सुनकर बहुत परेशान हुआ, लेकिन बहुत सोचने पर भी उसे घोड़ी को बचाने का कोई उपाय न सूझा। आखिरतः वह घोड़ी से उतर पड़ा और उसने घोड़ी की लगाम बुढ़िया के हाथ में दे दी। बुढ़िया घोड़ी को पास ही बहने वाली एक नहर पर ले गई और उसकी लगाम निकालकर उसने घोड़ी के मुंह पर पानी छिड़क कर कहा, मेरी प्यारी बेटी, घोड़ी का शरीर छोड़कर अपने पुराने शरीर में आ जाओ। ये कहते ही मलिका अपने असली रूप में आ गई। बद्र यह देखकर डर के मारे गश खाकर जमीन पर गिरने लगा। उस बूढ़े ने बद्र को थाम लिया। बुढ़िया वास्तव में मलिका की मां थी और मलिका ने सारी जादू की विद्या उसी से सीखी थी। बेटी को असली रूप में लाकर उसने अपने गले लगाया। इसके बाद उसने एक मंत्र पढ़ा जिससे पश्चिम की ओर से एक महाभयानक और अतिविशाल जिन्न प्रकट हुआ। उसने एक हाथ से बद्र और दूसरे हाथ से मलिका और उसकी मां को उठाया और आकाश में उड़कर उसने दो क्षण ही में सबको मलिका के महल में पहुंचा दिया। मलिका ने वहां पहुंचने पर दांत पीसते हुए बद्र से कहा, दुष्ट, मेरे एहसानों का तूने यह बदला दिया। अब देख, मैं तुझे कैसा दंड देती हूं। तेरे बने हुए चचा को मैं बाद में समझूंगी। यह कहकर उसने हाथ में पानी लेकर बद्र पर छिड़का और कहा, मनहूस उल्लू बन जा। बद्र उल्लू के रूप में आ गया। फिर मलिका ने उसे एक नई दासी को देकर कहा, इसे पिंजरे में बंद कर दे और इसे दाना पानी कुछ न देना, अपने आप भूखा मर जाएगा।
दासी दयालु थी। उसने बद्र को पिंजरे में तो बंद कर दिया, लेकिन मलिका से छुपाकर उसे खाना पानी देती रही। उस दासी ने उसी दिन गुप्त रूप से अब्दुल्ला से भी कहा, मलिका ने तुम्हारे भतीजे को पकड़ लिया है। वह देर सवेर उसे तो मार ही डालेगी। अब तुम अपनी जान बचाओ, क्योंकि उसने तुम्हें मारने की भी धमकी दी है। अब्दुल्ला ने समझ लिया कि कठिनतम समय आ गया है और अपनी शक्ति से पूरा काम लेना चाहिए। उसने एक विशेष ध्वनि निकाली। तुरंत ही एक जिन्न प्रकट हो गया। उसके चार हाथ थे और सबों में पंखे लगे थे। उसका नाम बर्क था। उसने आते ही कहा, मालिक, क्या आज्ञा है? अब्दुल्ला ने कहा, तुम्हें बद्र के प्राणों की रक्षा करनी है, लेकिन अभी सिर्फ यह करो कि इस दासी को ईरान के शाही महल में पहुंचा दो, ताकि इसके मुंह से राजमाता गुल अनार अपने पुत्र का पूरा समाचार जान ले। जिन्होंने तुरंत ही उस दासी को ईरान के राजमहल की छत पर पहुंचा दिया। दासी जीने से उतरकर नीचे गई तो देखा कि गुल अनार और उसकी माता चिंतित होकर बातचीत कर रही थीं। दासी ने विनयपूर्वक दोनों को प्रणाम किया और बताया कि बद्र जादू देश की मलिका की कैद में उल्लू बनकर पड़ा हुआ है। गुल अनार ने दासी को गले लगा लिया और उसके काम की बड़ी सराहना की। फिर उसने आज्ञा दी कि यह मुनादी करवाई जाए कि बादशाह बद्र दो एक दिन ही में देश में आने वाले हैं। तीसरी बात उसने यह की कि आग मंगाकर उसमें सुगंधित द्रव्य डालकर मंत्र पढ़ा और इस तरह अपने भाई सालेह को बुला लिया। सालेह के आने पर उसने बताया कि तुम्हारा भांजा बद्र जादू के देश की अग्निपूजक रानी की कैद में उल्लू बनकर पड़ा हुआ है। सालेह ने अपनी समुद्री सेना को तुरंत जादू के देश में पहुंचने का आदेश दिया और कहा कि मैं भी वहां शीघ्र आ रहा हूं। फिर उसने जिन्हों की एक बड़ी फौज इकट्ठी की और उसे लेकर उक्त देश में पहुंच गया। दोनों सेनाओं के प्रचंड आक्रमण से वह देश कुछ ही घंटों में पराजित हो गया और सेना ने महल में प्रवेश करके मलिका तथा दूसरे सभी अग्निपूजकों को मार डाला। गुल अनार भी वहां पहुंच गई थी। उसने दासी से कहा कि वह पिंजरा उठा लाओ जिसमें बद्र बंद है। वह पिंजरा बाहर ले आई और उल्लू बने हुए बद्र को उसने बाहर निकाल लिया। गुल अनार ने अभिमंत्रित जल उस पर छिड़क कर कहा, अपने पुराने रूप में आ जा। वह अपने असली शरीर में आ गया और गुल अनार ने उसे गले लगाया। फिर बद्र ने अपने मामा और अन्य संबंधियों से उचित रूप से भेंट की। उसने और दासी ने बद्र पर अब्दुल्ला के एहसानों का जिक्र किया। गुलनार सबको लेकर अब्दुल्ला के घर गई और बोली, आप ही की कृपा से बद्र मुझसे दोबारा मिला है। आपके एहसान का बदला मैं किस प्रकार दूं? बूढ़े ने कहा, मुझे तो भगवान ने जो कुछ दिया है वही मेरे लिए बहुत है, लेकिन मुझे इनाम देना ही चाहें तो यह दीजिए कि बादशाह बद्र का विवाह इस दासी से कर दें, क्योंकि यह सुंदर और चतुर भी है और इस समय इसने बद्र की और मेरी अमूल्य सेवा की है।
गुल अनार ने यह मान लिया और काजी को बुलाकर बद्र के साथ दासी का विवाह करा दिया। अब बद्र ने मां से कहा, मैंने तुम्हारी और इन पिता तुल्य अब्दुल्ला साहब की आज्ञा बगैर नानू करके मान ली, लेकिन तुम जानती हो कि मेरी हार्दिक इज्दा Samandal देश की शहजादी जवाहर से विवाह करने की है। गुल अनार ने मुस्कुराकर कहा, अच्छा, उसका प्रयत्न भी करेंगे। यह कहकर उसने समुद्री कटक को आदेश दिया कि जल थल में जहां भी बद्र के योग्य शहजादी देखो, उसे बद्र के साथ ब्याहने को यहां ले आओ। बद्र ने कहा, यह सब बेकार बातें हैं, मैं तो शहजादी जवाहर ही से विवाह करूंगा, किसी और से नहीं। उसने मुझे जो कष्ट दिया वह अपने पिता के कष्ट से कुपित होकर दिया है। अगर आप लोग Samandal नरेश को कैद से छुड़ाकर यहां बुलाएं तो वह अब जवाहर से मेरे विवाह की बात अवश्य स्वीकार कर लेगा। गुल अनार ने कहा, बेटे, अभी तो वह तुम्हारे मामा की कैद में है, उसको यहां आने ही पर मालूम होगा कि उसे विवाह स्वीकार है या नहीं। अब बद्र ने सालेह से प्रार्थना की कि Samandal नरेश को कैद से छुड़ाकर यहां लाओ। सालेह ने आग में लोभान डालकर मंत्र पढ़ा और तुरंत ही Samandal नरेश को भी वहां पहुंचा दिया गया। बद्र उसके चरणों पर गिरा और विनयपूर्वक बोला, सालेह मामा ने मेरे लिए ही शहजादी जवाहर का हाथ मांगा था। मैं ईरान का बादशाह हूं, आप मुझ पर कृपा कीजिए और मेरे साथ अपना संबंध स्वीकार कीजिए। जो कुछ अभी तक हुआ उसे भूल जाइए। Samandal नरेश उसकी इस विनयशीलता से बहुत प्रभावित हुआ और उसे उठाकर गले लगाते हुए बोला, तुम्हारी बातों से लगता है कि तुम जवाहर के बगैर जीवित नहीं रहोगे। तुम्हें उससे इतना गहरा प्रेम है तो मैं इनकार कैसे करूं? मैंने पूरे दिल से उसे तुम्हें दिया, उसकी ओर से भी इत्मीनान रखो। उसने कभी मेरी हुक्म की बेअदबी नहीं किया है और मैं कहूंगा तो वह तुम्हारे साथ विवाह करने को खुशी से तैयार हो जाएगी।
यह कहकर उसने अपने सरदारों को आदेश दिया कि शहजादी जवाहर जहां भी हो वहां से उसे यहां ले आए। वे लोग उसकी खोज में निकले और अल्प समय ही में उसे ढूंढकर उस स्थान पर ले आए जहां उसका पिता था। Samandal नरेश ने जवाहर को गले लगाकर कहा, बेटी, मैंने बादशाह बद्र को वचन दिया है कि तुम्हारा विवाह उसके साथ कर दूंगा। उम्मीद है तुम इस बात को मान जाओगी। जवाहर ने कहा, आपकी आज्ञा मुझे शिरोधार्य है, लेकिन बादशाह बद्र से बहुत लज्जित हूं। मैंने क्रोध में आकर उनसे बड़ा बुरा सलूक किया। मालूम नहीं कि वे इसके लिए मुझे माफ करेंगे या नहीं। बद्र ने कहा, तुमने वास्तव में क्रोध में आकर मुझे दुख दिया था। अब मैं उसे भूल गया और तुम भी उसे भूल जाओ। एक खुशी की बात यह भी हुई कि मलिका के मर जाते ही वे सब लोग जिन्हें मंत्रबल से जानवर बना रखा गया था, अपने इंसान रूप में वापस आ गए और विवाह में हंसी खुशी शामिल होकर वर वधू को आशीर्वाद देते हुए अपने अपने देशों को चले गए। फिर Samandal नरेश अपने सरदारों के साथ अपने देश को गया। बादशाह बद्र अपनी माता और पत्नियों को लेकर ईरान को रवाना हुआ और कुछ दिन वहां रहने के बाद सालेह भी अपनी माता के साथ अपने देश को वापस हुआ। इस वीडियो में कहानी यहीं तक। आगे के लिए आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। ऐसे ही और भी ढेरों मजेदार कहानियां, हैरान कर देने वाले किस्से, अनसुलझी घटनाएं, रहस्य और जानकारियों के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन के लिए राइट साइड जो नीचे बेल आइकन है, इसको दबा दें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।